नमस्कार, the dawn express में आपका स्वागत है। आशा है आप सभी स्वस्थ एवं सुखी होंगे। आज हम कुछ महत्वपूर्ण विषयों पर बात करेंगे। मध्य प्रदेश के प्रतिष्ठा आयोजन में भारतीय पत्रकारिता महोत्सव का आयोजन उन्नीस, बीस एवं इक्कीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को इंदौर में आयोजित किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को स्थानीय ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में आयोजित संक्षिप्त समारोह में महोत्सव के लोगों का विमोचन किया। इस अवसर पर भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय, सांसद शंकर लालवानी, संस्कृति संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर, जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट, शहर अध्यक्ष गौरव रणदीवे विशेष रूप से उपस्थित थे। स्टेट प्रेस क्लब के अध्यक्ष प्रवीण कुमार खालीवाल ने बताया कि मूर्धन्य संपादक माणिक चंद, बीजेपी मामाजी राजेंद्र माथुर, राहुल बारपुते, प्रभाष जोशी एवं शरद जोशी की स्मृति में तीन दिवसीय आयोजन में प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक, वेब, कार्टून एवं फोटोग्राफी को लेकर विभिन्न सत्र आयोजित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आयोजन की सफलता के लिए शुभकामनाएं दी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री को महोत्सव का निमंत्रण भी भेंट किया गया। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। नवारुण के पांच साल। अगस्त दो हज़ार पंद्रह में बजरंग बिहारी तिवारी की पहली किताब दलित साहित्य एक अंतर्यात्रा में नवारुण की यात्रा शुरू हुई थी। इतने वर्षों में देखते देखते उनतीस किताबों का प्रकाशन संभव हो सका। ये इसलिए भी संभव हुआ क्योंकि तमाम मित्रों का सहयोग और प्रेम नवारुण को मिला। अभी भी नवारुण कई मित्रों का समूह प्रयास ही है। आप भी प्रकाशन के इस अभियान से जुड़ेंगे तो खुशी होगी। ऑर्डर के लिए नौ आठ एक एक पाँच सात सात चार दो छः पर व्हाट्सएप करें या Navarun dot publication at Gmail dot com पर लिखें। आपके सुझावों का इंतजार रहेगा। नवारुण विद्यार्थियों और बेरोजगारों को अपनी किताबों पर विशेष छूट देता है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। U I D A I ने पहले आधार कार्ड में सेल्फ अपडेशन सेवा को बंद कर दिया था, लेकिन अब इसे फिर से शुरू कर दिया गया है। इसके तहत घर बैठे आप लोग अपनी आधार में अपडेशन कर सकते हैं। देश में आधार कार्ड सबसे पहले महत्वपूर्ण दस्तावेज बन चुका है। इसके बिना आपके कोई भी काम, सरकारी या गैर सरकारी काम अटक जाते हैं। सरकारी आयोजनाओं की सब्सिडी वगैरह भी इसी की मदद से मिलती है। ऐसे में अगर इसमें हमारी अपडेशन गलत हो तो प्रिंट प्रिंट में अटक जाती है। आधार कार्ड में गलती होने पर हमें पहले आधार सेंटर के चक्कर काटने पड़ते थे। आधार की सेल्फ अपडेशन सर्विस के तहत एप्लीकेंट नाम के अलावा address, date of birth, जेंडर आदि भी अपडेट करवाया करवा सकते हैं। ये सब कुछ आप अपने घर पर आसानी से करवा सकते हैं। बस शर्त ये है कि आपका आधार के साथ नम, मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। आधार कार्ड में अपडेशन के लिए उनकी official website U I D A I dot G O V dot in पर जाना होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। आप भी घर खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो इससे बढ़िया मौका फिर नहीं मिलेगा। दरअसल देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने कम ब्याज दर पर होम लोन की पेशकश कर रही है। S B I ने शुक्रवार को होम लोन की दरों पर जीरो पॉइंट तीन जीरो फीसदी तक छूट देने और प्रोसेसिंग फी को पूरी तरह माफ करने की घोषणा की। बैंक द्वारा जारी एक विज्ञप्ति में कहा गया कि होम लोन पर नई ब्याज दरें सिबिल स्कोर से जुड़ी हुई हैं और तीस लाख रुपए तक के लोन के लिए छह पॉइंट आठ जीरो फीसदी से शुरू है, जबकि तीस लाख रुपए से अधिक लोन के लिए ब्याज दर छह पॉइंट नौ पाँच फीसदी से शुरू होगी। बैंक ने बताया कि महिला कर्जदारों को जीरो पॉइंट जीरो पाँच प्रतिशत की अतिरिक्त छूट मिलेगी। बैंक के मुताबिक घर खरीदारों को आकर्षक रियायत देने की मकसद से देश के सबसे बड़े ऋणदाता S B I ने होम लोन पर तीस बी पी एस की छूट और प्रोसेसिंग फी पर सौ प्रतिशत छूट देने की घोषणा की है। बैंक ने कहा कि पाँच करोड़ रुपए तक के लोन के लिए आठ महानगरों में जीरो पॉइंट तीन जीरो फीसदी तक की ब्याज रियायत भी उपलब्ध है। विज्ञप्ति में कहा गया कि ग्राहक यो, यो, योनो ऐप के माध्यम से घर बैठे आसानी से आवेदन कर सकते हैं और जीरो पॉइंट जीरो पाँच फीसदी की अतिरिक्त ब्याज राहत पा सकते हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सैनिटाइजर और मास्क जीवन का हिस्सा बन गए हैं। घर से निकलने से पहले हर कोई मास्क लगाकर निकल रहा है। गाइडलाइंस के मुताबिक संक्रमण को रोकने के लिए मास्क जरूरी भी है। ऐसा ना करने पर भारी जुर्माना भी देना पड़ सकता है। इन सब के बीच एक सवाल से लोग काफ़ी परेशान हैं कि क्या अकेले में कार में सफ़र के दौरान मास्क पहनना अनिवार्य है? इसी सवाल का जवाब केंद्र सरकार ने हाई कोर्ट में दिया है। इस सवाल के जवाब में केंद्र सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने दिल्ली हाई कोर्ट में हल्फनामा दायर कर रहा है कि हमारी तरफ से ऐसी कोई दिशा निर्देश जारी नहीं की गई है, यानी कि अगर कोई शख्स कार में अकेले सफर कर रहा है तो उसके लिए मास्क लगाना अनिवार्य नहीं है। दरअसल दिल्ली में अकेले गाड़ी में ड्राइविंग करते वक्त मास्क न लगाने पर लोगों का दो हज़ार का चालान काटा जाता है। इससे पहले चालान की राशि पाँच सौ रुपये गई थी। यही वजह है कि दिल्ली हाई कोर्ट में इसके खिलाफ याचिका दायर की गई है। कुछ वकीलों के चालान भी बंद गाड़ी में ड्राइव करते हुए किए गए हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। विज्ञान भवन में शुक्रवार को हुई आठवें राउंड की बैठक में किसान नेताओं ने कांग्रेस केंद्र सरकार के तीनों मंत्रियों से कानूनों के क्लोज पर चर्चा करने से इनकार कर दिया। करीब तीन घंटे तक चली बैठक में कई बार माहौल गर्म होता नजर आया। बीच में जब कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने स्पष्ट कह दिया कि कानून को सरकार वापस नहीं लेगी, चाहे तो किसान कोर्ट का विकल्प देख सकते हैं।
इस पर किसान नेताओं ने कहा कि वे कोर्ट नहीं जाएंगे, बल्कि सरकार से बातचीत के जरिए समाधान तलाश करने की कोशिश करेंगे। पूरी तीन घंटे तक चली बैठक में किसान नेता तीनों कानूनों को खत्म करने की रट लगाए रहे, जबकि सरकार की तरफ से बातचीत कर रहे तीनों मंत्रियों ने ये मांग ठुकरा दी। बीच में एक समय ऐसा भी आया जब मांग पूरी नहीं होते हुए देख किसान नेताओं ने बैठक बीच में छोड़कर जाने की कोशिश की। हालांकि दोनों पक्षों के रुख में नरमी के बाद बातचीत जारी रही। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, रेल मंत्री पीयूष गोयल और केंद्रीय वाणिज्य राज्य मंत्री सोम प्रकाश भी की मौजूदगी में विज्ञान भवन में दो बजकर बीस मिनट पर बैठक शुरू हुई। नरेंद्र सिंह तोमर ने शुरुआत में ही किसान नेताओं को तीनों कानूनों पर बिंदुवार चर्चा का सुझाव दिया, लेकिन किसान नेताओं ने कहा कि वह कई बार चर्चा कर चुके हैं, हर बार संशोधन का आश्वासन देने के बाद सरकार आगे बात करती ही नहीं है, इसलिए क्लोज वाइज चर्चा का कोई मतलब नहीं है। किसान नेताओं ने कहा कि अगर सरकार तीनों कानूनों को लागू करने से इनकार करे तो फिर किसान तत्काल प्रभाव से आंदोलन खत्म करने को तैयार हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। पश्चिमी बंगाल में विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा और तृणमूल कांग्रेस के बीच तलवारें खींची हुई हैं और दोनों दल जोर शोर से एक दूसरे को पटखनी देने की कोशिश में जुटे हुए हैं। इस बीच बड़ी खबर ये है कि पश्चिमी बंगाल विधानसभा का चुनाव समय से कुछ पहले ही हो सकता है। इसका सबसे बड़ा कारण सी बी एस ई बोर्ड की परीक्षाओं को बताया जा रहा है। दो हज़ार सोलह में हुई विधानसभा चुनाव के दौरान सात चरणों में मतदान हुआ था, मगर इस बार विधानसभा चुनाव के दौरान आठ चरणों में मतदान के संकेत मिले हैं। पश्चिमी बंगाल में चुनाव के दौरान हिंसा का इतिहास रहा है और दो हज़ार अठारह में हुए चुनाव पंचायत चुनाव के दौरान जो तो राज्य में बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। इससे पूर्व के चुनावों में भी राज्य में हिंसा की घटनाएं होती रही हैं। भारतीय जनता पार्टी राज्य में कानून व्यवस्था ध्वस्त होने का आरोप पहले से ही लगाती रही है। अन्य दलों ने भी इस चुनाव में भारी हिंसा होने की आशंका जताई है। ऐसे में अनुमान लगाया जा सकता है कि फरवरी में ही विधानसभा चुनाव की घोषणा हो सकती है और मध्य और मार्च मध्य में मतदान की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। इस बीच सभी सियासी दलों ने चुनाव की तैयारियों में पूरी तरह ताकत झोंक दी है। सियासी जानकारों के मुताबिक इस बार के चुनावों में मुख्य लड़ाई भाजपा और तृणमूल कांग्रेस के बीच दिख रही है। भाजपा ने इस बार के विधानसभा चुनाव को प्रतिष्ठा का प्रश्न बना दिया है और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह लगातार राज्य का दौरा कर रहे हैं। सभार Bhadas for media, Daily Hunt, Daily Home. धन्यवाद। The dawn express.